देखे मित्रों मैं मैंने कहा कि मैं आपका टेस्ट जानता हूँ कविता होगी तो आप सुनते हैं उसको लेकिन आपके दर्बार में एक प्योर ब्यंग की रचना मैं पढ़ना चाहता हूँ आप एक बार आदेशित कर दें तो मैं पढ़ता हूँ स्वागत सुनिये सिधे सिधे पढ़ता हूँ मैं मैं सिधे सिधे पढ़ता हूँ ज्यादा वक्त नहीं कराओं की कच्छा एक से दस तक वो मेरे साथ पढ़े थे आपने खुब आनंद लिया इसमें भी आनंद आएगा बातों को बारी चीजों को पकड़ियेगा बस कच्छा एक से दस तक दम्दार भाई आप भी सुनना मंच से प्राटना है नई कवित्या पढ़ रहा हूँ गुरु जी असिरवाद आपका मिले कच्छा एक से दस तक वो मेरे साथ पढ़े हैं दसमें में फेल हो गए फिर नहीं पढ़े नेतागीरी की तरप बढ़े अरे वही मेरे मित्र जुगाडी लाल कमाल संतरी बनने के उमीद नहीं थी मन्तिरी है उस दिन दिन कई कई सभाएं करके लवते थे दिन भर देश देश किये थे शाम को देशी लिये थे मूड बना था मुझे देखते ही बोले आओ आओ मेरे बचपन के मित्र राधेश याम भारती ब्यंगकार मेरे उपर खूब मंचों से ब्यंग कस्ते हो हाँ याद रखना किसी दिन उतर जाएगी आरती लोगों को जगाने चले हो पकड़िए गा ब्यंग लोगों को जगाने चले हो कुछ समझ में आता है मुर्गा जगाने के लिए चिलाता है काटा जाता है क्या बात है क्या बात है मुर्गा जगाने के लिए चिलाता है काटा जाता है अरे ने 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 तुम मत घबराओ तुम आओ तुम तो हमारे बच्पन के मित्र हो और मित्र पर तो हम कृष्ण जी से भी ज्यादा ध्यान देते हैं कृष्ण जी ने सुदामा की कांक से पोटली खीची थी हम अपने मित्र को पेड़ पचढ़ा कर उसकी लंगोट खीच लेते अरे तुम क्या हो हम तो बड़े-बड़े बिद्वानों को भी तिनकेक बराबर तोलते हैं बिद्वान किसी विशय पर घंटे भर बोल सकते हैं हम तो बिद्वान विशय के सवेरे से साम तक बोलते हैं हमने कड़ी मेहनत की है जनाब तब जानते हैं कि कहा फेर और लबली लगाना है कहा खिजाब कब दुम हिलाना, कब गुर्राना, कब भूंकना, कब काटना है कब गले लगाना, कब गला दबाना है और क्या समझते हो हम इसे ही तार जय सतन गए है क्या सुदामा से डाइरेक्ट दौरिता धीस बन गए है कडी साधना के बाद तब हमें सिद्धियां प्राप्त हुई है अब हम सिद्ध पुरुष है सिद्ध पुरुष नजर भर कर देख लें तो चेक पर किये गए दस्तकत की स्याही उड़ जाए उंगली का इसारा करें तो दसों दिसाओं की पवन ठिठके बेर खाकर जहां गुठली थूकें बरगत जमें आओ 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 आज जो मंचों से मेरे उपर प्रश्ण करते हो न एक-एक का जवाब लूँगा ढंग से तुम्हारी क्लास लूँगा एक-एक प्रश्ण का जवाब दूँगा हमारी रास्ट प्रेम पर सवाल पता है लोग रास्ट से प्रेम करते हैं हम रास्टिय संपत्तियों से प्रेम करते हैं अच्छा हमने जो वादे किये थे उनको पूरा करें कि न करें तुमसे क्या मतलब तुम्हारे पेट में क्यों मरोड उठती है एक बात बताओ अगली बार जब हम चुनाओ का नामांकन भरेंगे तो उसमें पूछा जाएगा कहीं कि जो पिछले वादे किये थे उनको पूरा क यकी नहीं तो फिर तुम क्यों पूछते हो ये इस अच्छी बात पर ताली बजा ये डूप गए आप लोग ये ताली बजा के बताते रहिए कि हाँ ब्यंगा आप तक जा रहा है हाँ हमने कहा था कि गरीबी हिटाएंगे अरे हम तो साप साप अपने चुनाव प्रशार में ही लोगों से सब साप साप कह देते थे हमने कह दिया था कि आप लोगों ने अब तक जिसको जिताया सब ने आप लोगों को चूना लगाया किरपा कीजिए अब की बार हमें मौका दीजी हां हमने कहा था कि गरीबी हटाएंगे तो हटाया गरीबी हटी की नहीं ये जानने के लिए गरीबूं से मत पूछो देखो कि आंकड़ा क्या कहता है आंकड़ा महत तो पूर्ण है आदमी तो आता जाता रहता है काते हो महगाई है महगाई है महगाई है अरी ये तुम्हारी अकल कहां खो गई समझ में नहीं आता डालर के मुकाबले प्याज मजबूत हो गई है ये पेट्रोल आउड डीजल की कीमत थोड़ा से और बढ़ जाने दो देखना देर नहीं लगेगी मोटर कार दाम सुन कर भागेगे अरे भाई थोड़ा सम्हांगा खरीदने खाने की आदत डालो आदत डालो नहीं तो कल कुछ शहर स्मार्ट बनेगा गाजर दो रुपिया किलो बिके अच्छा लगेगा हमारे उपर पक्षपात का आरोप लगाते हो पक्षपात तो आदमी क्या हम सड़क तक से पक्षपात नहीं करते कोई सड़क पचीस साल बने हो पांच साल पहले बनी हो पांच महीने पहले बनी हो मरमत सब की करवाते हैं यहां तक कि कोई सड़क कभी बनी ही न हो उसकी भी मरमत क्या बात कहते हो भ्रस्टाचार है भ्रस्टाचार है ठेकेदार ने सरकारी कालोनी की छत गंगा जी की रेती से बनवा दिया तो कहते हो कि भ्रस्टाचार किया अरे तुम्हारी सोच कितनी घटिया है कितनी विचित्र है जानते ही नहीं गंगाजी की रेती से बनी छत मजबूत भले नहो पवित्र है क्या बात है वाँ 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 जिस पर गिरेगी उसका कल्याण हो जाएगा सीधा स्वर्ग जाएगा देखा करो कि हम अपना कर्तब निभाने में कितनी ततपरता निभाते हैं कहीं भी कोई प्राकृतिक आपदाय आए भूकंप आए बाढ़ है आए अकाल पड़े पल भर की देरी नहीं करते हैं तुरंत कमेटी सरकारी कमेटी भेजते हैं उस कमेटी तै करती है कि राहत का बजट कितना होगा और उसमें किसका कितना कितना हिस्सा होगा हाँ यही हमारी सरकारी पारदर्सी परिपाटी है मिल बाट कर खाना भरस्ताचार नहीं है को आपरेटिव सोसाइटी अभी पता नहीं कब तक मेरी सांस उपर की उपर नीचे की नीचे रहती वो तो गनीमत ये हुई कि अब तक उनके पेट का अलकोहल इनकलाब जिन्दा बात करने लगा था उनकी पलकें थोड़ा सामूंदी वो गुनगुनाये जुलनी में मन लागा मौका ताड कर मैं सिर पर पैर रखकर भागा सोचने लगा कि हे भगवान अभी तक मैं कितना अंधेरे में था हमारा ये नेता तो हमारी राह में सिर्फ कांटे बोता है रासायनिक बिसलेशन हो तो इनके सुभाव में वही मिलेगा जो पोटैसियम साइनाइड में होता है ये नेता नटवर नागार भीतर भीतर लकड़ बगगा बाहर करुणा सागर आनंद कंद बेवहार से वीरपन वाड़ी से वीबेका नंद ऐसे ही चाल चरित पर इन्हें दी जाती है ये किस तोपों की सलामी पता नहीं कहां रह जाती है खामी एक भी गोला सही निसाने पर नहीं बैठता मंत्री जी बाल बाल बचे तो अकसर ये क्या हो जाता है शुभकाम के बीच में ये बाल कहां से आ जाता है एसी कार में जाते हैं भासन दे के आते हैं तो नवकर से पाउं दबवाते हैं अब आप ही लोग बताईए कि भासन देने से कहीं पैर दुखता है गला क्यों नहीं दबवाते हैं एक बार दववा लें तो हो जाए इस थाई समाधान इनके कलेश का है और कल्यान इस देश का हे प्रभु दिनानाथ अब तो बस आपका ही सहारा है यह मुल्क मुसीबत कमारा है आप ही कुछ करिश्मा दिखाईए चुनाओ बैलट से हो या मसीन से भरस्टनेता इस दलका हो या उस दलका इन्हें हराईए प्रभु इस देश के लोकतंत्र को बचाईए इस देश के लोकतंत्र को बचाईए